कॉंग्रेस पार्टी का जो नेत्रित्व है वो इंडी गठवंदन पर कब्जा करना चाहता है एक साजिस के तहत केजरिवाल जी ने भी और मंता दीदी ने भी प्रदानमंत्री पदकेजी खड़गे का नाम उठाया जबकि ये तया हो गया था कि कोई प्राइमिस्टर फेस न कि यहाजा जनता दल्यू ने इंडी गठवंदन से नाता तोड़ करके और एंडीय में जाने का फैसला किया जो इंडी गठवंदन के नेता नितिश कुमार को सहीजग बनाने के लिए तयार नहीं थे उनके परदानमंत्री पद के ओफर आए आज स्पेकुलेशन चल रही हैं सामने आ रहे हैं कि आपको जेडियू को जो है परदानमंत्री का पत्त चाहिए था इस्वेया से साथ नहीं गए जो एलाइंस का लीडर बनाना था कर्वीन और वो नहीं बनाएगे इस्वेया से आप लोग अलग हो है क्या कुछ है इस पू हमादमी पार्टी समाजवादी पार्टी DRS और टीमसी के नेता कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं के साथ बैठने के लिए तयार नहीं थे तब उस पॉलिटिकल एस परस्ता को पॉलिटिकल अंट्रेशबिल्टी को नितीश कुमार जी ने पटना में मीटिंग करके खतम किय जब राहुल जी के बराबर में, खड़गी जी के बराबर में, केजरिवाल जी बैठे, अठलीज ज्यादो जी बैठे, मम्तादीदी बैठी, तो उसके बाद निरंतर हम प्रियास करते रहें, लेकिन कॉंग्रेस पार्टी का जो नेत्रित है, वो इंडी गठवंदन पर मुंबई में है, मुंबई में तै हो गया था, कि कोई भी इसका प्राइमिस्टर का चेहरा नहीं होगा, लगभार जी सबी छेत्रिय दल तयार थे कि नितिश कुमार जी इसके कणिविनर बने, लेकिन आशोका होटल की मीटिंग से पहले, एक साजिस के तहत, केजरिवाल जी ने भी और मंता दीदी ने भी प्रदान मंतरी पदकेजी खड़गे का नाम उठाया, जबकि ये तै हो गया था कि कोई प्राइमिस्टर फेस नहीं होगा, और नितीश कुमार जी के कनिवरन बनने पर भी कांगरेस पार्टी के सबसे बड़े निता ने सवाल कर दिये, इतना हमीलियसन इतनी मेहनत करने के बाद हमारी रैंके निफाईली को मंजूर नहीं था, और हमें इनके इरादों का पता लगया कि ये विकल्प के बजाए उस संग्ठन पर कबज़ा करना चाहते हैं, लहाजा जनता दल्यू ने इंडी घठवंदन से नाता तोड़ करके और तूड़े वी आर वेरी कंफर्टेबिक इतिहास गवा है कि हमारा फैसला सही था, लेकिन चुनाव नतीजे के घोषना होते ही, इंडी घठवंदन के बड़े बड़े निता, इंक्रूडिंग कॉंग्रेस, वो लग गए नितीश कुमार जी और जेडी यू को अपनाने में, जो इंडी घठवंदन के निता नितीश कुमार को सवीजग बनाने के लिए तयार नहीं थे, उनके परधान मंत्री पद के ओफर आए, मुझे प्रसंता है, कि जेडी यू के नितीश कुमार जी ने उनको रिजेक्ट कर दिया, और नए परधान मंत्री के रूप में, सिरी न धरिंद मोदी के नाम का अनुमोदन सिरी नितीश कुमार जी ने किया, और इस सारी अफ़ाएं जो उनके द्वार अफलाई गई थी, उनका समापन हो गया, लेकिन ये पॉलिटिकल बैंक करप्सी, इंडी घठवन के निताओं की रही, कि जिस व्यक्ति को वो कनिमिनर बनान प्रपोजल तो उन्होंने खुलम-खुलम मीडिया में दिये हैं, इसमें जो कैद हैं वो अलग हैं, नेताओं के नाम भी, कैन्वरसेशन भी, और उन्होंने खुद नितिश कुमार को और चंदबाबु नहाड़ी को वो डेली, खुलम-खुला, समाचार पत्रों के जरिये किया ये चार तारिकों ही आया था सर्थ, जिसमें दुजर्ट आया था, उसके ने वो पराज आजा, और क्या गांधी परिवार के तरफ, नहीं मैं क्सी को नाम नहीं ले रहा, लेकिन कोंगे इसके जो हाइस्ट ऑफिसर से, ऑफिस बीर से, उनका भी था, और जो सहयों की प कंडेट के खिलाब, राहूल गांधी का नाम आगे आ रहा है, इंडिया एलाइन्स के नेता पर तो और कॉंग्रेस की वर्किंग कमिटी की बैठक्ति जिसमें राहूल गांधी ये पहले दिन सी तय था, नितिश कुमार को इंडी गठभंदन के जो घटक दलों के अननेता है उनको बाइपास करके पहले दिन से उनकी योजना थी कि इंडी गठभंदन पर कभजा करो और कॉंग्रेस पार्टी के नेताओं को ही प्रदान मंतिरी उपद के लिए प्रोजेक्ट करो सबसे, नितिश कुमार जी ने तो फोन ठानी से मने कर दिया था, I'm on recording